बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज हमने बनाया है मलाई जैसा और मक्खन जैसा नरम हलवा, वो भी एक कप दूध डालने की वजह से इसका टेक्सचर जो है वो बिल्कुल चेंज हो गया है। तो आप भी ये हलवा बना सकते हैं, बहुत आसान है। तो चले बनाना शुरू करते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दें और साथ लगे बेल आइकन को भी दबा दें। सबसे पहले मैंने एक कप दूध लिया है और उसमें एक कप suji जो है वो डाल के इसको अच्छी तरह से मिक्स करना है और एक साइड पे रख देना है। जिस कप से हमने दूध नापा है उसी कप से सारी मेजरमेंट हमने करनी है, suji, चीनी और पानी भी। तो यहाँ मैं बाद में आपको दिखाती हूँ कि किस कप से नाप के मैंने suji ली है। यहाँ मैंने एक कप चीनी ली है और उसका आ, हमने तीन से चार गुना पानी जो है वो ज़्यादा लेना है, यानी मैंने चार कप पानी लिया है और एक कप चीनी है। इसका हमने शीरा बना लेना है। शीरा जो है वो हमने एक तार का या दो तार का नहीं बनाना, बस चीनी को मिक्स करना है। और अब इसमें मैं थोड़ा सा दो तीन इलायचियाँ हैं उनको तोड़ के डाल दूँगी और थोड़ा सा मैंने कलर डाला है। आप चाहें तो कलर जो है वो स्किप भी कर सकते हैं, इसके बगैर भी इसकी शक्ल बहुत अच्छी आती है। तो मैं तो कहूँगी ना ही डालें तो अच्छा है, ऐसे मेरे बच्चों को कलर पसंद है इसलिए मैंने इसमें कलर ऐड किया है। इसके बाद शीरा बन चुका है, मैंने एक साइड पे कर दिया है। ये कप मैंने आपको दिखाया जिस कप से नाप के सारे मैंने मेजरमेंट की है। एक कप घी लिया है मैंने, देसी घी लिया है। आप चाहें तो जो नॉर्मल घी होता है घर में यूज़ वो ले सकते हैं। अब दो चम्मच घी जो है वो मैंने डाल लिया है देगची में और इसमें जो ड्राई फ्रूट्स हैं वो मैं फ्राई कर लूँगी। इसमें बादाम है, कोकोनट है और किशमिश है। पहले मैं बादाम और कोकोनट को फ्राई करूँगी, इसके बाद एंड में मैंने इसके किशमिश डालूँगी क्योंकि वो बहुत जल्द फ्राई हो जाते हैं। अब जो चूल्हा है वो मैंने बिल्कुल हल्का किया हुआ है ताकि जले नहीं। इसके बाद मेरे पास किशमिश है वो मैं इसमें डाल दूँगी और अच्छे से फ्राई करके तो इनको निकाल लूँगी। अब ड्राई फ्रूट्स जो हैं वो फ्राई हो चुके हैं, इनको मैं एक बाउल में अलहदा से निकाल लूँगी। अच्छी तरह से मैंने घी जो है वो निचोड़ लिया है और इसको निकाल लिया है। अब इसी देगची में मैं जो बाकी का बचा हुआ घी है वो इसमें डाल लूँगी। और आप देख रहे हैं कि चूल्हा जो है वो बिल्कुल हल्का है, आपको नज़र आ रहा होगा कि घी जो है वो हमारा बहुत गर्म नहीं है। इससे जो अगर गर्म ज़्यादा हो जाए तो ये जल जाते हैं और इनका टेस्ट जो है वो बिल्कुल बदल जाता है, इसलिए इस बात का आपने ध्यान रखना है।
अब देखें ये suji जो है वो हमारी भीग चुकी है। चूल्हा जो है बिल्कुल आपने स्लो रखना है या कोशिश या बंद कर दें ताकि ये उछले नहीं घी गर्म करने के बाद। अब जो घी है बाकी का वो भी मैं इसमें डाल दूँगी। एक कप घी लिया है, ये कप जो है वो इसी कप के से नाप के मैंने सारा जो मेजरमेंट suji की, चीनी की, दूध की और पानी की की है। आप भी घर में जो भी कोई कटोरी कप या मेजरिंग कप है आपके पास तो उससे आप इसकी मेजरिंग कर सकते हैं। अब suji जो है वो मैंने इसमें शामिल कर दी है और चूल्हा जो है वो मैंने बंद कर दिया है। जब ऑयल गर्म हो गया उसके बाद, बहुत ज़्यादा ऑयल को गर्म नहीं करना। ये देखें नज़र आ रहा होगा कि घी जो है वो हमारा बहुत गर्म नहीं है, नहीं तो ये suji जो है वो उछलने शुरू हो जाती है। अब इसके बाद चूल्हा जो है वो मैंने ऑन कर लिया है। इसको हमने 10 मिनट तक इस तरह फ्राई करना है। मैंने यहाँ नॉन स्टिक का बर्तन यूज़ किया है। आप जो घर में हम बर्तन होते हैं वो यूज़ करें तो ज़्यादा बेहतर है। उसमें हलवे की जो शक्ल है वो बहुत अच्छी आती है, बुनाई बहुत आराम से हो जाती है उसकी। अब देखें जो दूध है वो हमारा इसमें सारा पक चुका है और suji जो आपने ये नहीं सोचना कि suji जो है वो कच्ची रह जाएगी, बल्कि बहुत अच्छे से बनती है और बहुत ही मुलायम सा हलवा इसका बनता है। अब देखिए suji जो है वो हमारी भुन चुकी है और मैं इसमें जो पानी है वो शीरा जो हमने बनाया था, चाशनी बनाई थी, वो थोड़ी थोड़ी करके डाल रही हूँ। थोड़ी सी डाल के मैं मिक्स कर लूँगी ताकि कोई गुठली ना बने। और चूल्हा जो है वो स्लो ही है, क्योंकि अगर तेज़ अगर रखेंगे चूल्हा तो फटाफट से वो ड्राई हो जाएगा पानी और फिर जो है ना उसकी गुठलियाँ बन जाएंगी हलवे की या नीचे लग जाएगा। तो अब पानी बाकी का भी जो शीरा है वो मैं सारा इसमें डाल दूँगी और इसको पकाऊंगी और चम्मच में मुसलसल हिलाती जाऊंगी। तकरीबन 10 मिनट के लिए हमने इसको पकाना है या जितनी देर तक इसका पानी जो है वो खुश्क हो जाए तब तक आपने इसको पकाना है। और चम्मच देख रहे हैं मुसलसल हिला रही हूँ मैं ताकि नीचे ना लगे। अब देखें इसको तकरीबन पाँच से सात मिनट हो चुके हैं और हलवा देखें हमारा इस कंडीशन में है। अभी पानी जो है इसमें से खुश्क नहीं हुआ, अभी पानी इसके अंदर है, तो आपने इस बात का ख्याल रखना है। आपको फिर जिस लेवल का चाहिए, यानी ज़्यादा थिक चाहिए या आप इसको थोड़ा पतला रखना चाहते हैं, पूरी के साथ जो खाते खाते हैं वो थोड़ा पतला होता है, अगर आपने उस तरह का रखना है तो उस तरह भी रख सकते हैं। अब पानी जो है हमारा बिल्कुल खुश्क हो चुका है और मैंने जो ड्राई फ्रूट्स फ्राई किए थे वो इसमें शामिल कर दिए हैं। इनको मिक्स कर दूंगी और इसके बाद इसके ऊपर कवर लगा के इसको दो से तीन मिनट तक दम पे रख दूंगी ताकि इसका ऑयल जो है वो रिलीज़ हो जाए। और ये देखने में भी खूबसूरत लगे।
अब पाँच मिनट हो चुके हैं।
और देखें हलवा हमारा बिल्कुल रेडी है और इसने सारा घी जो है वो रिलीज़ कर दिया है।
आपको साइडों से किनारों से नज़र आ रहा होगा। घी जो है वो हमारा निकल चुका है और हलवा हमारा सर्व करने के लिए रेडी है। अब इसको मैं डिश आउट करती हूँ और आपको अगर ये वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और हमें ज़रूर सपोर्ट करें और कमेंट में अपने कमेंट अपनी राय से आगाह करें। मैं मिलूँगी आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।